ShahRukh का Stardom और Gauri का प्यार दोनों ही कानून के आगे नहीं चल पाए। हमने देखा कि किस तरीके से ShahrukhKhan को आर्यन से मिलने के लिए ncb का अपॉइंटमेंट लेना पड़ा और एक लिमिटेड समय के लिए वो अपने बेटे से मिल पाए। हमने गौरी खान को भी देखा कोर्ट के बाहर जब आर्यन की बेल रिजेक्ट हो गई और उन्हें फिर से कस्टडी में भेज दिया गया, तब कार में गौरी खान के रोने की video आज भी वायरल हो रही है। गौरी खान ने अपने हाथ से अपना मुंह छिपा रखा है और वो बहुत दुखी और दर्द में नजर आ रही है। ऐसे में आज एक बार फिर से Stardom फीका पड़ गया कानून के आगे, तब जब ShahrukhKhan के मन्नत से उनके कुछ staff members Arthur road jail पहुंचे। इन मेंबर्स के पास में कुछ सामान था, आर्यन के लिए ज़रूरी सामान गौरी ने इन स्टाफ मेंबर्स के साथ जेल भिजवाया था। ये स्टाफ मेंबर्स जेल के बाहर तो नजर आए, लेकिन जेल के अंदर नहीं जा पाए, इन्हें बाहर से ही रवाना कर दिया। आर्थर रोड जेल के नियम और कानून काफ़ी सख्त हैं और ऐसे ही हर रोज़ छोटे-मोटे काम के लिए आप कैदियों से मिल नहीं सकते। जाहिर सी बात है, aryan khan ShahrukhKhan के बेटे हैं, लेकिन जिस वक्त वो जेल में है एज ए कैदी ही उन्हें ट्रीट किया जाएगा। वो क्वारंटीन में है, बाहर नहीं जा सकते हैं। एक ही सेल में उन्हें रखा गया है। नंबर वन बैरल में aryan khan है। गौरी खान के ये स्टाफ मेंबर्स जब वहां पर पहुंचे तो अथॉरिटीज़ ने उन्हें जेल के अंदर अलाउ नहीं किया, उन्हें बाहर से ही लौटना पड़ा। हालांकि सामान जेल अथॉरिटीज़ ने ले लिया था, लेकिन सामान वही लिया जो जेल में लाना अलाउड है। आपको बता दें कि ज़रूरत के सामान हो सकते हैं कपड़े वगैरह, ये जो चीज़ें हैं आर्यन के लिए उनकी फैमिली से भेजी गई हो, लेकिन जेल के अंदर घर का खाना अलाउड नहीं है। अभी आर्यन को जेल में जो खाना बनता है वही खाना पड़ेगा और अलग से अगर वो कुछ खाना चाहते हैं तो जेल की कैंटीन से वो ख़रीद सकते हैं। उसके लिए भी उन्हें अपने घर से, अपने पिता से मनी ऑर्डर बनवाना पड़ेगा और उसके थ्रू ही पेमेंट किया जाएगा। aryan khan के वकील सतीश मानशिंदे ने आज बेल अप्लाई कर दी है और मंडे को इस बेल पर सुनवाई होगी। इसके अलावा गौरी के इस टफ टाइम में उनके साथ सपोर्ट करने के लिए उनके भाई भी मन्नत आ चुके हैं। मन्नत की बालकनी में आज गौरी खान के भाई विक्रांत चिब्बर को स्पॉट किया गया था और वो भी टेंशन में दिखे, फोन पर किसी से बात कर रहे थे। इसके अलावा करण जौहर भी पिछले दो दिनों से लगातार मन्नत के चक्कर लगा रहे हैं। सीनियर एडवोकेट्स और कुछ लीगल लोगों के साथ करण ShahRukh के घर पहुंचे।